होट सब गाईज यार क्या हाल चाले तुम सभी लोग के होप सब काफी ज्यादा बढ़िया कर रहे होगे वेल्कम बेक टु ए निव वीडियो अफ मॉर्टल कॉमबेक्ट वन आज कल हर जगा इसी गेम के चर्चे है अगर किसी ने उनका मेडिसिन ले लिया तो वो किसी भी बिमारी से काफी ज्यादा इजली ठीक हो सकता है बट यहाँ पर हमें काफी बड़ा प्रोब्लम देखने को मिलता है शैंक सुंग जो दवा बेच रहा होता है वो काफी ज्यादा महेंगा आता है जो यह गरीब गाउवाले एफोर्ड नहीं कर पा रहे थे पट शैंक सुंग धिरे-दिरे गाउवालों के मन में यह ट्रस्ट बनाने का कोशिश करता है कि उसका दवा काम करता है पर तब ही वहाँ पे एक बंदा आता है जो कि काफी ज्यादा गुस्से में लग रहा है अब देखते इस भाई सब का क्या कहना है तो इन भाई सब का कहना है कि जब उनकी बेटी काफी ज्यादा बिमार थी तब शैंक सूंग उनके पास आये थे और उन्होंने कहा था अगर तुम मेरा मेडिसीन यूस करोगे तो तुम्हारी बेटी बच जाएगी और तौर तुम्हारे बेटी के साथ एक ऐसा मेरेकल होगा जो तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा और तुम्हें तो पता ही होगा कि शैंक सूंग का दवा काफी ज्यादा महेंगा आता है तो इस बंदे ने काफी ज्यादा मुश्किल से वो दवा खरीजा था अब देखना ये कि भाई साब शैंक सूंग के साथ क्या करते है काफी गुस्से मैं भाई ये मेडिसिन का बोटल वगरा भी तोड़ दिया इसने देखते ही देखते भाई सबको काफी बुरे वाला खुननस चड़ गया और उन्होंने शैंक सुंके बिलकुल रख के बजा दिये देखते ही देखते ही पूरे गावले भी इकटे हो चुके पूरे दिन के भाग दोड के बाद हमें रात को काफी ज़्यादा प्यारा सा बारिश देखने को मिलता है अब हमें बस देखना ये कि इस बारिश में कुछ खतरनाक तो नहीं हो रहा है बारिश तो काफी ज़्यादा तगड़ा हुआ है भाई यहाँ पर एक बंदी का घर दिखाया जा रहा है जो कि काफी ज़्यादा गरीब लग रहा है कही ये शैंक सुंग तो नहीं ये बंदा काफी ज़्यादा दुख में लग रहा है और हूलिये में तो मुझे ये शैंक सुंगी लग रहा है पर हैरानी की हूलिया कैसे बतल गया भाई ये काफ़ी ज्यादा बड़ा ट्विस्ट लग रहा है अब इसका रिजन देखना पड़ेगा यहां पे किसी दूसरे इंसान का भी आवास सुनाई दे रहा है अरे ये तो कोई बंदी है भाई साब अरे अरे ये तो भूत निकली है मजाग से हट क सुनना पड़ेगा कि ये लोग क्या बात्चित कर रहे हैं इन लोगों के बात्चित से इतना समझा रहा है कि इस बंदी का ये कहना है कि ये शैंक सुन को काफि सारे मैजिक्स वगरा सिखा सकती है बट अपना शैंक सुन को ज्यादा इंटरस्टेड नहीं लग रहा है अब देखना है कि आगे क्या बात्चित करते हैं ये लोग ये बंदी शेंक्सों को काफ़ी सारे लालच वगरा दे रही है अब देखना ये कि शेंक्सों का क्या रेस्पोंस आता है भाई मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये बंदी कुछ ना कुछ गड़बड करने वाली है मुझे काफी ठगड़ा फिल आ रहा है कि ये बंदी आगे जाके काफी खतरनक विलन बनने वाली है और तो और इसने शेंक सुंग को भी कन्वेंस कर लिया है भाई का मुस्कुराइट तो देखो ओके तो यहाँ पर हमें काफ़ी ज्यादा तगड़ा इंट्रो दिखाया जाता है अब देखना ही है कि स्टोरी में आगे क्या कंटीनियू होता है वैसे स्टोरी है तो काफ़ी ज्यादा इंट्रेस्टिंग यहाँ पर काफ़ी ज्यादा बड़ी आसा माउंटिन्स वगरा दिखाया जा रहा है वैसे यह किसी विलेज का सीन लग रहा है अब देखना ही है कि यहाँ पर क्या चल रहा है यहाँ पर मुझे दो बंदे दिख रहे जो कि कुछ अपना काम वगरा में लगे पड़े मुझे ये दोनों बंदे फार्मर से लग रहे क्योंकि ये लोग काफी ज्यादा मेहना से काम कर रहे और ये लोग कुछ वेजिटेबल्स वगरा भी उगार रहे इसलिए थोड़ा गुस्सा हो गया अच्छा ये अपने पुर्वोजों के बारे में कुछ इंट्रेसिंग स्टोरीज बता रहे सुनते है यार भाई को काम से अटके थोड़ा बहुत एक्साइटमेंट साही है तो चलो यार देखते है क्या होता है शायद इन तोनों के बीच कुछ चैलेंज लगने वाला है बाचीज से तो ऐसा ही लग रहा है देखते क्या होता है अच्छा तो चैलेंज या लगा है कि कौन सबसे ज़्यादा फास्ट काम कर सकता है भाई साब दोनों ने अपना काम काफी ज़्यादा फास्ट किया है अब देखना ही है कि कौन जीतता है इन में से तुम लोग किसको वोट कर रहे हो जल्दी से कमेंड में बताओ ओके तो अभी शायदे लोग कही पे चाय वगरा पीने के लिए आया है क्योंकि ये लोग काफी देड़ से काम कर रहे थे अब देखना ही है कि ये लोग आए कहां पर है आसपास के माहल से तो ये काफी तगड़ा रस्टरॉंट वगरा लग रहा है अब ये दोनों भी कुछ बात चित कर रहे हैं सुनते क्या बात हो रहा है ओके तो अपना बंदा काफी ज़्यादा भूका है और यहाँ पर एक दादी आ ये जिनका नाम मैडम बो है और शायद ये खाना वगरा बनाती है ये मैडम बो तो काफी ज़्यादा कूल दा दिये भाई अब देखना ये क्या आगे क्या होता है अच्छा शायद ये टीचर वगरा भी ये भाई काफी तगड़ा बाचित लग रहा है इनका तो अच्छा ये बनता मुझे काफी ज़्यादा आलसी लग रहा है क्यूंकि मैडम बो का ऐसा कहना है कि ये प्रेक्टिस वगरा नहीं करता ओके तो इन दोनों के बीच में चैलेंज लगा था कि जो सबसे पहले काट लेके आएगा उसे दूसरे बनते से ट्रीट मिलेगा बेचारे दोनों इसी बात पे जगड रहे है ओके बातो ही बातो में इन दोनों के बीच काफी तगड़ा फाइट का चैलेंज लग गया है अब देखना ही है कि इस फाइट में जीतता कोन है वैसे ये दोनों दोस्ते तो ये जो फाइट ए फ्रेंडली मैश होने वाला है बट फिर भी काफी ज़्यादा इंटरस्टिंग मैश होगा क्योंकि दोनों के तोनों काफी ज़्यादा टककर के प्लेयर से उके इन लोग का रूली है कि फाइट में तीन राउंड होगा जिसमें से जो दो राउंड जीता वो मैश जीता साथ में इन लोग को ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि अगर इन लोगों ने दादी के दुकान का गुस्तोर दिया तो इनको काफी बुरे वाला पढ़ने वाला है ओके बातों ही बातों में काफी तगड़ा फाइट स्टार्ट हो गया है अब देखना ये की जीतता कौन है इंटरेस्टिंग क्योंकि दोनों के दोनों काफी ज्यादा टकर के प्लेयर से अब देखना ये की जीतता कौन है भाई ये बंदा तो काफी बुरे वाला बजा रहा है ओके देखती ही देखती है ये बंदा काफी ज्यादा इजिली जीच चुकाու है काफी स्ट्रॉंग बंदा लग रहा है μुझे ओके ओडियंस वगरा काओ पी तगड़ा ताली वगरा बजा रही है यार बिल्कुल चीर वगरा करा जा रहा है इस लॉंडे को अब देखना ये क्या आगे क्या होता है ओके तो अब शायद रात का वक्त हो गया है और ये दोनों बंदे खाना वगरा खा कर बैठे हुए है ये वदना मेडम वो को विल बगरा पे कर रहा होता है तब यहां पर एक नोट उड़के एक बंदे के हाथ में चला जाता है जो कि काफी ज्यादा तगड़ा विलन लग रहा है मुझे तब इस बंदे का क्या कहना है सुनते है बाई कुस तो काफी तगड़ा ओने वाला है तो इस बंदे का मेडम वो को यह कहना है कि अगर तुम्हें अपना जगा को प्रोटेक्ट करना है तो तुम्हें हम लोग को पैसा अगर आप एक करना पड़ेगा वरना तुम्हारे जगा को हम लोग तोड़के चले जाएंगे अब देखना यह कि मैडम वो का क्या रेक्शन इसने मेडम वो को काफ़ी बुरे वाला बजाये था ओके तो यह बंदे अगर स्मोक को काफ़ी बुरे वाला बजा दे तो मज़ा यह जाएगा लेकिन स्मोक ने इनका बजा रखा है तो देखते यह बंदे स्मोक के साथ क्या करते हैं वैसे स्मोक को हलके में नहीं लेना चाहि वैसे मैं पूरा होप कर रहा हो कि अपना बंदा ही जीते हैं इन दोनों के बिच काफ ज्यादा इंटेंस फाइट स्टार्ट हो गया है यार देखते कि कौन जीतता है बातों ही बातों में हमें स्मोक को भी हलके में नहीं लेना चाहिए क्योंकि उसके मूव से मुझे ऐसा लग खुद शौक हो गया है कि इसने इतने बंदों को कैसे डेर कर दिया यहां पर एक बंदा रसी घुमाते हुए आ रहा है और तो और उपर से यह बंदा भी कुछ ना कुछ फेके जा रहा है बट तुमारा से अपने बंदे काफ ज्यादा इजीली बच चुके बट ज्यादा द ओके तो उपर वाले बंदे का यह कहना कि एकर तुम लोग को अपना जान प्यारा है तो यहां से निकल लोवर ना यह सब तुम लोग को भी फेस करना पड़ेगा बट अपने बंदों ने कह दिया है कि हम लोग फेस करने के लिए तयार है बट मैडम बो को चोड़के कही नह अब देखते ही देखते ही देखते दूसरा फाइट भी स्टार्ट हो चुगा है अब देखना ही है कि इसमें कौन विनर होता है अपने बंदों का इन लोगों से कोई भी तुश्मने नहीं है बट यह लोग मैडम बोको का आफ ज्यादा परेचान कर रहे थे इसलिए बंद भी एक्शन में आ गए है वैसे इन लोग का फाइट काफी ज्यादा सही चल रहा है देखना यह की कौन जीता है सामने वाले बंदे पर काफी सारा सूपर पाउर्स वगरा है बट यहार अपना बंदा भी किसी से कम है क्या यहां पर काफी ज्यादा इंटेंस फाइट स्टार्ट हो गया एंड आई होब दुबार से अपना बंदा काफी ज्यादा इजिली इस बंदे को मार दे वैसे यह बंदा काफी सारा चीटिंग्स वगरा तो कर रहा है बट उसके बाद भी अपने बंदे ने इसको काफी ज्यादा इजिली फिनिश कर दिया है आपना बंदा यापर इसका प्जादा बेज़ोतिव अगरा कर रहा है बट यहाँपर कुछ ल्चीटन्स तो जुरूर होने वाला है यह बंदा काफी ज्यादा तेजी से उपर उठ रहा है अब देखना ही है कि हम आगे क्या होता है भाई ओपोनेट भी काफी ज़्यादा तगड़ा है यार इसके जैसा शार्प ओपोनेट मैंने पहली बार देखा है भाई के पास काफी ज़्यादा तगड़ा पाउर्स वगर है अभी इन लोग का फाइट दुबारे से स्टार्ट हो गया है अब देखना ही एक इस बार कौन यहाँ बर इस नशेड़ी को देखो भाई इसको कोई फरक ही नहीं पड़ता यार अरे अरे यह क्या कर रहा है यह क्या है ओके तो इनलों का फाइट काफी ज़्यादा तगड़ा चल रहा है भी सामने एक बंदा और अपने दो बंदे देखना यह क्या आगे क्या होता है ओके तो अपने बंदे ने को शार्प ऑबिजेक्ट वगरा उठाया और इसकी तरफ फेका बर्ट इसको लगाई नहीं भाई काफी तगड़ा ओपोनेंट है ओके तो अभी इन दोनों के बीच में दुबारा से काफी ज्यादा टगड़ा फाइट वगरा स्टार्ट हो गया है क्योंकि अपने बंदे ने इसका काफी ज्यादा है भी वेज़ती वगरा कर दिया था इस बार तो मैं भाई अपने बंदे कोई सपोर्ट कर रहा हूं तो काफी ज्यादा है यार तो होब तुम लोग को ये वाला वीडियो काफी ज्यादा पसंद आया होगा अगर तुम लोग को ये वाला वीडियो थोड़ा भी पसंद आता है तो फटहफट से वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल पर निवह तो चैनल को सब्सक्राइब कर द